असलाम लिकुम तोड़े आवर टॉपिक इस आइन आइन क्या है जिस पे पोस्टिव चार्ज हो यहां फिर नेगेटिव चार्ज हो आइन की दो टाइपस हैं केटाइन एन अनाइन पोस्टिव चार्ज को केटाइन बोलते हैं और नेगेटिव चार्ज को एनाइन बोलते हैं अब केटाइन और एनाइन पे पोस्टिंग या नेगिटिव चार्ज कैसे आता है? कैसे किरियर्ट होता है? वो हम इसकी ग्जामपल से डिसकस करते हैं. क्यां पर केटाइन की दो ग्जामपल स्कीवन है? एक सॉडियम की है और एक हाइडूजन की. सॉडियम के पास टोटल 11 एलेक्टरोन होते हैं. इसके फर्स शेल में 2, नेक्स में 8 और आउटर मोस में सिर्फ एक एलेक्टरोन है. अब इसको 7 एलेक्टरोन चाहिए अपना ओक्टे रूल पुरा करने के लिए. तो सॉडियम क्या करते है? ये एक एलेक्टरोन लूस कर देता जो भी atom, electron lose करता है, उस पे positive charge create हो जाता है Hydrogen, hydrogen के पास सिर्फ एक electron है और वो एक electron जब lose करता है, उस पे positive charge create हो जाता है N9, N9 क्या है जिस पे negative charge है अब negative charge कैसे आता है, oxygen के पास total 8 electrons होते है 2 इसके innermost में और 6 इसके outermost orbit में अब इसके लिए 2 electrons लेना ज्यादे easy है 6 electrons को lose करना मुश्किल है तो यह oxygen क्या करता है, यह 2 electrons gain कर लेता है जब यह 2 electrons gain करता है, तो इसके 8 electrons पूरे हो जाता है तो जब यह 2 electrons gain करता है, इसलिए इसके उपर O negative 2 आ जाता है कि इसने 2 electrons क्या किया है, gain किया है कलोरीन, कलोरीन के पास total 17 electrons होते है फर्स शैल में 2, सेकिंड में 8, लेकिन थर्ड में सिप 7 electrons है अब यहाँ पे इसको octidol पूरा करने के लिए सिर्फ एक electron चाहिए तो कलोरीन क्या करती है, एक electron gain करती है और इस पे कौन सा charge आ जाता है, negative 1 हम लिख भी सकते है, नहीं भी लिख सकते है इसलिए C negative भी हम लिख सकते है अब केटाइन और इनाइन में क्या डिफरेंस है कि केटाइन जिसपे negative charge हो और वो negative charge कैसे आता है जब वो electrons gain करता है अब वो एक भी electron gain कर सकते है दो भी कर सकते है, तीन भी कर सकते है इससे तरह केटाइन केटाइन क्या है जिसपे positive charge हो और वो positive charge कैसे create होता है जब वो अपने electron lose करता है